दोस्तों नमस्कार, bhadawar vlogs के माध्यम से आज हम आपको बताएंगे शहीद स्मारक के बारे में। दोस्तों ये है स्मारक शहीद गोपाल सिंह भदौरिया की, जो शौर्य चक्र से नवाजे गए थे। दोस्तों ये मौजूद है तालपुरा केंद्रा में, आप सामने देख पा रहे होंगे एड्रेस लिखा हुआ है। ये आगरा की एक तहसील है बाह, वहाँ पर स्थित है। दोस्तों इस प्रकार से इसको बनाया गया है, एक बढ़िया सा गार्डन यहाँ मेंटेन किया गया है और साइड में एक गवर्नमेंट स्कूल है, प्राइमरी स्कूल के पास इसको बनाया गया है। आप सामने देख पा रहे होंगे इस प्रकार से बनाया गया है। सामने इसका ये गेट है और अंदर की तरफ शहीद गोपाल सिंह जी की मूर्ति है। अगर आप देखेंगे तो आपको अंदर मूर्ति यहाँ देखने को मिल जाएगी और अमर जवान ज्योति यहाँ पर बनी हुई है। दोस्तों इस प्रकार का लुक है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया गया है और काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन किया गया है। सामने शहीद गोपाल सिंह भदौरिया जी की मूर्ति आप देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर जो पट्टिका लगी हुई इसके बारे में। आप सामने पढ़ सकते हैं, जय हिंद जय भारत सत्यमेव जयते। तो हमारे जो शहीद गोपाल सिंह भदौरिया जी हैं उनका जो नंबर है वो ये है, जिसको आप सामने पढ़ सकते हैं, one five six eight seven three nine two W. दोस्तों शहीद वीर भदौरिया गोपाल सिंह munim singh, इनके पिताजी का नाम munim singh है। इनका जन्म 27 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को स्वर्गीय श्री रामाधार सिंह प्रधान के कुल में पड़पौत्र स्वर्गीय श्री संत शरण सिंह के सुपुत्र munim singh वाइफ ऑफ जयश्री देवी के सुपुत्र के रूप में हुआ था। इनकी माता का नाम जयश्री देवी है। दोस्तों शिक्षा इन्होंने हासिल की थी निरमा यूनिवर्सिटी से। इन्होंने निरमा यूनिवर्सिटी से बीटेक किया था। उसके बाद दोस्तों सन 2003 में सेना में भर्ती हो गए। सर्विस के दौरान 5 विभिन्न मेडल प्राप्त किए, जो एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। 26/11/2009 बॉम्बे ताज होटल ओबरॉय होटल पर आतंकी द्वारा हमला हुआ। उसमें गोपाल सिंह एनएसजी कमांडो के रूप में अहम भूमिका के लिए विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित हुए थे। अरुणाचल प्रदेश नेफा 2012 को सैन्य सेवा मेडल प्राप्त हुआ। 30/10/2015 में फर्स्ट आरआर बीएन में तैनात हुए, मतलब फर्स्ट आरआर बटालियन में तैनात हुए। लांस नायक गोपाल सिंह 12 फरवरी 2017 को जम्मू कश्मीर के कुलगांव में एक मकान में 9 आतंकी छिपे होने की खबर थी। सीओ द्वारा ऑर्डर कमांडो साथियों के साथ सर्च ऑपरेशन में 4 आतंकियों को मौत के घाट उतार दिया और भारी गोलीबारी में आमने सामने लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हुए। गोपाल सिंह का अदम्य साहस और बहादुरी की वजह से मरणोपरांत भारतीय सेना ने शौर्य चक्र से सम्मानित किया है। उधमपुर स्थित उत्तरी कमांड के युद्ध स्मारक ध्रुव में वीर शहीद का नाम सदैव सदैव के लिए अंकित किया गया। वीर लांस नायक गोपाल सिंह भदौरिया munim singh को कोटि कोटि नमन। दोस्तों आप इस तरफ ये पट्टिका दे सकते हैं और यहाँ पर भी कुछ जानकारी वगैरह दी गई है जिसको आप पढ़ सकते हैं एक बार।
और दोस्तों अगर बात करें दाईं तरफ वाले पिलर पर, वहाँ पर भी ये जानकारी दी गई है। इसका जो उद्घाटन है वो यहाँ की जो विधायक हैं माननीय महारानी पच्छालिका सिंह, उनके द्वारा किया गया था। और इस तरफ भी आप यहाँ पर कुछ जानकारी वगैरह उसको एक बार पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारे वीर शहीद के बारे में जानकारी। और इस प्रकार से यहाँ पर पूरी व्यवस्था की गई है। यहाँ पर पानी पीने की व्यवस्था की गई है जो कि बहुत अच्छी बात है। सामने बोरवेल की व्यवस्था है और एक टंकी का निर्माण कराया गया है, जिससे जो भी आगंतुक हैं, जो गर्मी के टाइम में या किसी भी मौसम में प्यास लगती है तो वहाँ पर ये जलपान कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है शहीद गोपाल सिंह भदौरिया की स्मृति। तो दोस्तों ये इसका फुल व्यू है। टॉप से मैं ऊपर आ गया हूँ, वहाँ से ले रहा हूँ। अभी आप देख सकते हैं ये गांव में अंदर जाने का रास्ता है। ये रास्ता है ऐसे आता है और ये गांव के अंदर एंटर करता है। तो दोस्तों अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल या सुझाव हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय वीर सपूत शहीद गोपाल सिंह भदौरिया।